हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है Beintehaa. ये सीरियल आपको वूट या फिर जियो सिनेमा पर मिल जाएगी। तो ऐसे ही हर रोज़ रिव्यू पाने के लिए please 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 subscribe to my channel. मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। Thank you so much. तो ये कहानी है आलिया जैन की, ये एक मुस्लिम बेस्ड कहानी है। तो आलिया और जैन जो है वो कज़न है, मतलब आलिया जो है वो मामू की भांजी है जैन की, और जैन जो है विदेश में पला बड़ा है, काफ़ी मतलब फ्री माइंडेड है और बचपन से ही दोनों बहुत ज़्यादा लड़ते थे। तो अब वो इंडिया वापस आए हैं और आलिया की जो है एक जगह शादी तय हुई है। तो मैं आपको बता दूँ, आलिया की जो मामी है, मतलब जैन की मॉम, वो इस फैमिली को बिल्कुल भी दोनों आँखों से देख नहीं सकती। तो दोनों फैमिली ऐसे दिखती तो है ऊपर से हैप्पी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड भी है। तो जब आलिया की शादी तय हुई है तो जैन वहाँ पर आता है और बाय मिस्टेकली आलिया जो है जैन को समझ लेती है कि अपने होने वाले हस्बैंड। तो वो दोनों कुछ टाइम एक साथ बिताते हैं, फिर कन्फ्यूजन क्लियर हो जाता है। लेकिन शादी वाले दिन ये कन्फ्यूजन बहुत बड़ा जो है रूप ले लेती है और जो है जैन के फादर कहते हैं जैन से, अब तुम्हें तुम्हें ने ये सब किया है तो तुम्हें ये सब समेटना भी होगा, तो तुम्हें आलिया से शादी करनी पड़ेगी। तो दोनों के मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ही दोनों एक दूसरे से शादी कर लेते हैं फैमिली प्रेशर की वजह से। उसके बाद आलिया जब रहने आती है तब उसके मॉम, दो भाभियाँ और जैन सभी मिलकर जो है उसको बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। लेकिन आलिया ठान चुकी होती है कि वो जो है सबको सुधार देगी और ख़ास करके जैन को। तो धीरे धीरे जैन थोड़ा बहुत सुधर भी जाते हैं और फिर दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं। उसके बाद दोनों की प्यार भी हो जाती है दोनों के बीच में। फिर काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें आती है, जैसे आपको पता ही है फैमिली में होते रहते हैं सीरियल्स में। आ, लेकिन डिस्टेंसेस में तब आ जाते हैं जब जो है जैन के पापा आलिया के मामू की डेथ हो जाते हैं और जैन इसके ज़िम्मेदार आलिया को ठहराते हैं और दोनों के बीच में तलाक हो जाता है। लेकिन तलाक के बाद जैन को सब कुछ दिनों की बाद पता चलता है कि आलिया की कोई कसूर नहीं होती और वो पागल की तरह ढूंढता है आलिया को। लेकिन आलिया एक साल बाद उसे मिलती है। फिर उसके बाद भी दोनों मिल नहीं पाते हैं। एक और लड़का भी होता है, उसके साथ शादी की बात भी होती है और काफ़ी मुश्किल हालात के बाद दोनों एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं और उसकी पूरी फैमिली जो है कि एक हैप्पी फैमिली, आप देख रहे हो ये एंडिंग है सीरियल की, तो एक हैप्पी फैमिली की तरह रहते हैं। आप ये सीरियल देखना और मुझे बताना आपको कैसा लगा। Thank you so much.